दोस्तों डूपल सेवन हिंदी में आपका स्वाधत है दोस्तों इस वीडियो में हम लग कवर करेंगे contextual filters जो की व्यू में होता है contextual filters एक बहुत ही important पार्ट है व्यू का दोस्तों आपने कि ब्लॉक में अगर यूज कर सकते हैं तो उससे रिलेटेड आर्टिकल या रिलेटेड इमेजस या रिलेटेड पोस्ट आते हैं तो दोस्तों यह यह जो contextual filter है यह इसी के माध्यम से आते हैं हम इस वीडियो में इसको कवर करेंगे यह कैसे इसे रिलेटेड आर्टिकल लाते हैं इस वीडियो में हम बेसिक बेसिक देखेंगे और भी वीडियो हो जो हम contextual filter में बनाएंगे तो उसमें कवर करेंगे दोस्तों मैंने अपने content टाइप में एक इस्ट्रा फिल्ड एड़ की है तो उसके लिए आप मैं आपको दिखा देता हूं आप इस टेक्चर में जाएंगे content टाइप में जाएंगे कि अपने आर्टिकल की मैंने फिल्ड में जाएंगे दोस्तों यहां पर मैंने एक नई फिल्ड एड़ किया है अगर आपको आड़ करनी है तो आप भी ऐसे आड़ कर सकते हैं मैंने text लिया है text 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 लिया है save कर दिया है बाकिज default configuration save कर दिये तो इस फिल्ड में हम लोग यह सो करा रहे हैं कि यह article किसने create किया है just like example और फिर मैंने जो अपने जो content है उन में जाके इसे अपडेट कर दिया है देख लेते हैं यह देखिए यहां पर create by मैंने admin डाल दिया यहां पर user डाल दिया हमारे website पर समय तीन आर्टिकल हैं तो तीनों मैंने जो create by के फिल्ड थी वह फिलप कर दिये admin डाल दिया है ठीक है उसके बाद दोस्तों हम भी अपना व्यू बनाएंगे इसके लिए structure में जाएंगे व्यू पर क्लिक करेंगे एड निव व्यू आर्टिकल क्रियेटर्ड इंफो आर्टिकल के लिए बना रहे हैं इसलिए content आप आर्टिकल सेल्ट कर लेंगे पेज नहीं बनाएंगे ब्लॉग बनाएंगे कंटिन से कंटिन एड़िट कर देंगे दोस्तों इसमें हमें वह फिल्ड फैच कराएंगे जो हमने अभी एक्स्ट्रा एड की थे अपनी content टाइप में क्रियेटर वाइड लेबल चाहिए तो रग लीचे बाके डिफाल्ट सेप करा देते हैं कि देखे यह फैच हो क्या गया वीव में हमें content टाइटल क्या वह सकता नहीं है तो हम इसको अभी के लिए रिमूब कर देंगे दोस्तों अभी इतना हम सेव करके देख लेते हैं दोस्तों हमने विव से ब्लॉक बनाया है तो हम स्ट्रक्चर में जाएंगे ब्लॉक में जाएंगे यह देखिए जो हमने विव बनाया था यहां आ गया है इससे कंप्रिकेशन में जाएंगे तो हम इसको आर्टिकल स्लैस अश्टिक प्याने की आर्टिकल की जो सब पिजिस उसमें ही क्यों लिस्टिंग कराएंगे और इसको साइड वार फरस्ट में रख देंगे और सेव कर देंगे यह देखिए आ गया है कि वीव में चलते हैं क्योंकि हमें के वल एक ही लोड कराना है यहां जो आइटम फाइव है हम इसको बन कर देंगे सेव कर देंगे अभी चेक करेंगे आर्टिकल में के पेजिस पर यह देखिए एडमीन आया एडमीन आया एडमीन आया लेकिन दोस्तों आप गौर कर रहेंगे कि यहां सब जगह का एडमीन आ रहा है जबकि इस आर्टिकल को यूजर ने क्रेट किया है दोस्तों अब यहां से कंट्रक्चुल फिल्टर का वर्किंग स्टार्ट होता है हम कंट्रक्चुल फिल्टर को यूज करने के लिए इसके विव के विव पर जाएंगे जो हमने विव अभी बनाया उसके बाद यहां जो अडवांस जो अडवांस है इस पर क्लिक करके जो पहला है कंट्रक्चुल फिल्टर इस पर एड़ पर क्लिक करेंगे यहां पर हम कंटेंट एन इडी शेलेक्ट करेंगे अप्लाई करेंगे इस सेटिंग में हम प्रोवाइड डिफाल्ट वेल्यू सेट करेंगे फिक्स्ट वेल्यू पर क्लिक करेंगे और कंटेंट आइडी फ्रॉम यूरल मतलब अब कुछ भी लोड होगा तो वो यूरल से होके हूँ आएगा सेव कर लेते हैं बाकी सेटिंग डिफाल रखते हैं देखिए यहां वियू में कुछ नहीं लूड हुआ लेकिन आगर अगर अग्जामपल देखेंगे तो मैंने जो आर्टिकल बनाया था उसकी नोड आडी एड थी तो अगर मैंने इसको एड चेक की तो यह देखिए क्रि अब चेक करते हैं यहां जूजर था यहां एडमीन आ रहा था रिफरेस्ट करते हैं यह देखिए यूजर हो गया दो यह जो भी यहां कंटेंट आएगा वह यूरल से होके आएगा वह यूरल में चेक करेगा नोड आइडी चेक करेगा नोड आइडी में जो ही डेटा होगा वो ही ले के आएगा वो तो दोस्तों यह था कंट्रक्चिल फिल्टर अकर इससे लेटर आपको कोई क्वेरी होती है तो कमेंट पर छोड़िए हम उसका रिपलाई करेंगे वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको लेटस्ट वीडियो की निउस मिलती रहे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार